Leonardo da Vinci इतिहास के सबसे फेमस और विवादों से घिरे हुए आर्टिस्ट और थिंकर रहे हैं दोस्तों। आज की इस video summary के माध्यम से हमें उनके दिमाग में झांकने का मौका मिलेगा। इसके साथ ही हम ये भी जानेंगे कि उन्होंने अपनी लाइफ में किन प्रिंसिपल्स को अपनाया कि वो इतने बड़े जीनियस बन पाए। असल में वो किन बातों पर यकीन रखते थे। अगर आप भी खुद को उनकी तरह एक जीनियस बनता हुआ देखना चाहते हैं तो हमारे साथ इस सफ़र में लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। एंड अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके दोस्तों।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है सेल्फ हेल्प बुक चैनल पर। और आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं how to think like Leonardo da Vinci book की समरी को दोस्तों, जिसके ऑथर हैं माइकल ग्लेब। माइकल ग्लेब एक एग्जीक्यूटिव कोच और एक मैनेजमेंट कंसल्टेंट है दोस्तों। वो ऑर्गेनाइजेशन और लोगों को क्रिएटिविटी, लीडरशिप और इनोवेशन के बारे में सिखाते हैं दोस्तों। माइकल ने 70 नॉन फिक्शन किताबें भी लिखी हैं। वो अपने कीनोट स्पीच और सेमिनार्स के जरिए लोगों को मोटिवेट भी करते हैं दोस्तों। और आज हम उन्हीं के अनुभव से सीखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं बुक के इंट्रोडक्शन के बारे में। दोस्तों, क्या आपने कभी लियोनार्डो दा विंची के बारे में सुना है? कौन थे वो? वो एक जीनियस और एक महान कलाकार थे। उन्होंने कई बेहतरीन पेंटिंग्स बनाई थी, जिनमें से मोनालिसा और the last सपर को मास्टरपीस कहा जाने लगा दोस्तों। वो एक उम्दा कलाकार तो थे ही, इसके साथ साथ उन्होंने कई अलग अलग फील्ड के बारे में भी अच्छी खासी नॉलेज हासिल की थी दोस्तों, जैसे कि बोटनी, एटोनॉमी, मिलिट्री इंजीनियरिंग वगैरह वगैरह दोस्तों। उनकी इस गहरी नॉलेज के कारण ही दोस्तों उन्हें रेनेसांस पॉलीमथ कहा जाता था। यानी कि एक ऐसा आदमी जिसकी एक फील्ड में मास्टरी और एक्सपर्टीज तो है, लेकिन इसके साथ साथ ही उसे लगभग हर फील्ड के बारे में बहुत ही डीप नॉलेज भी होती है दोस्तों। लियोनार्डो की कई पेंटिंग्स को मास्टरपीस का टाइटल दिया गया है दोस्तों, जिनमें Saint John the Baptist, Madonna of the Rocks and Salvator Mundi भी शामिल है दोस्तों। दा विंची के काम को बहुत ज़्यादा वाहवाही और तारीफ़ें मिली, लेकिन वो हमेशा विवादों में घिर करके चर्चा का कारण भी बने रहे। उनकी नोटबुक में बनाए गए उनके स्केचेस को उनकी पेंटिंग जितना ही कीमती माना जाता है दोस्तों। उन्होंने अपनी बुक्स के अंदर घोड़ों, फूलों, यहाँ तक कि माँ के गर्भ में पल रहे बच्चों तक की इतनी सटीक और जीवंत तस्वीरें बनाई थी, जिसे देखो तो लगता है कि मानो अभी ये तस्वीरें बोल पड़ेंगी। लियोनार्डो इतने जीनियस थे दोस्तों कि वो जिस समय में रह रहे थे उससे कहीं आगे की सोच रखते थे दोस्तों।
और उन्होंने अपने समय से आगे निकल करके कई चीज़ें इन्वेंट भी की थी, जिनमें पैरासूट, हेलीकॉप्टर, मशीन गन और उन्होंने इन उम्दा आविष्कारों के स्केच भी बनाए थे दोस्तों। लेकिन क्या आप जानते हैं कि लियोनार्डो एक नाजायज संतान थे। उनके पिता एक उभरते हुए वकील थे और उनकी माँ एक छोटे से गांव के खेतों में काम करने वाली एक साधारण सी लड़की थी। दा विंची अपने पिता के नक्शे कदम पर नहीं चल सके, क्योंकि जिन बच्चों का जन्म बिना शादी के होता है उन्हें एक प्रोफेशनल करियर बनाने की इजाज़त नहीं होती। इस तरह दा विंची ने अपना रास्ता खुद बनाया और दुनिया के महान कलाकार और थिंकर्स में से एक बन गए दोस्तों। इस book summary में आगे आप 6 ऐसे प्रिंसिपल्स के बारे में जानेंगे जो आपको लियोनार्डो की तरह मल्टीपल स्किल्स डेवलप करने में आपकी हेल्प करेंगे दोस्तों। आप एक ऐसा इंसान बनना सीखेंगे जो अपनी नॉलेज को एक ही फील्ड तक सीमित नहीं रखता और हमेशा ज़्यादा जानने और सीखने की कोशिश को जारी रखता है दोस्तों। लियोनार्डो एक इटालियन थे दोस्तों, इसीलिए इस बुक के ऑथर माइकल ने इन प्रिंसिपल्स को भी उन्हीं की भाषा में एक्सप्लेन किया है। तो इसलिए दोस्तों आगे हम बात करते हैं लियोनार्डो के 6 प्रिंसिपल्स के बारे में, जिनमें से पहला है क्यूरियोसिटा, यानी कि जानने की इच्छा को रखना। और दूसरा प्रिंसिपल है दोस्तों डिमोस्ट्राजियोने, यानी कि अपने एक्सपीरियंसेस से सीखना। और दा विंची का थर्ड प्रिंसिपल है दोस्तों सेंसाजियोने, यानी कि अपनी 5 सेंसेस का मैक्सिमम इस्तेमाल करना। और फोर्थ प्रिंसिपल है दोस्तों सफुमाटो, यानी कि तुरंत किसी चीज़ को जज नहीं करना। और फिफ्थ प्रिंसिपल है दोस्तों आर्ट एंड सिंजा, यानी कि आर्ट और लॉजिक के बीच बैलेंस बनाना। और छठा प्रिंसिपल है दोस्तों कॉर्पोरलिता, यानी कि फिजिकल फिटनेस। और आगे की इस वीडियो में हम इन्हीं सभी प्रिंसिपल्स को डिटेल में समझेंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे पहले प्रिंसिपल के बारे में, जो है क्यूरियोसिटा। बचपन से ही लियोनार्डो को अपने आसपास की दुनिया के बारे में जानने की इच्छा रहती थी। अक्सर वो कागज़ और पेंसिल लेकर के जंगलों में घूमने के लिए चले जाते थे। जो भी चीज़ उनका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करती थी वो उनका स्केच बनाने बैठ जाते थे। वो घंटों पेड़, फूल और पत्तियों को निहारते रहते थे। वो अपने हर थॉट को एक नोटबुक में लिखते थे। उनके मन में कई सारे सवाल आते थे, जैसे इस दुनिया में कितने तरह के जानवर, फूल और नदियां हैं, ये पक्षी कैसे उड़ पाते हैं, जिस तरह से पत्थर पानी से टकराता है वहाँ गोल चक्कर जैसा क्या बनने लगता है। न जाने क्यों ये अजीबो गरीब सवाल हर वक्त उनके दिमाग पर कब्जा किए रहते थे। जब लियोनार्डो किसी फूल की तस्वीर बनाते तो उसे 3 अलग अलग एंगल से बनाते थे। वो उनकी सुंदरता और बनावट देख करके मंत्रमुग्ध हो जाते थे।
पक्षियों की उड़ान भी उन्हें बड़ी दिलचस्प लगती थी। एक पक्षी कैसे हवा में अपने पंख फड़फड़ाता है, वो उसे भी तस्वीर में कैद कर लेना चाहते थे। लियोनार्डो के बारे में एक और ख़ास बात थी जो उन्हें दूसरे कलाकारों से अलग बनाती थी। उन्हें औरतों की सुंदरता को तस्वीर में उतारने में ज़्यादा रुचि नहीं थी। वो हर किसी के लिए काम करते थे, चाहे वो चर्च हो या और कोई। उनकी कला नेचर, सुंदरता और सच्चाई के लिए समर्पित थी। उन्होंने ये टिप्स अपनी पेंटिंग पर लिखे थे। ये इंसान की फितरत होती है दोस्तों कि वो दूसरों के काम में गलतियां बड़ी आसानी से निकाल लेता है। इसलिए यह देखने के लिए कि हमने अपने काम में क्या सुधार करने की ज़रूरत है, आपको एक दर्पण के ज़रिए उसके रिफ्लेक्शन को स्टडी करना चाहिए। इस तरह से आप उसे एक अलग नज़रिए से जज कर पाएंगे। लियोनार्डो का मानना था कि काम करते वक्त बीच में छोटे-छोटे ब्रेक्स भी लेने चाहिए। एक कलाकार को थोड़ी देर के लिए बाहर जा कर के घूमना फिरना भी चाहिए दोस्तों। अपने काम से कुछ देर के लिए दूर रहना हमें उसे एक फ्रेश नज़रिए से देखने में मदद करता है और हमारे लिए बचा हुआ काम करना आसान बन जाता है दोस्तों। उन्होंने एक और टेक्निक के बारे में बताया है जो था पेंटिंग्स को दूर से देखना। जब आप पेंटिंग्स को दूर से देखते हैं तो आप उसके रंगों को, उसके आकार को बेहतर तरीके से समझ पाते हैं। लियोनार्डो अक्सर फ्लोरेंस की सड़कों पर नेचर की खूबसूरती और लोगों के चेहरों के हाव भाव को गौर से देखने के लिए निकल जाया करते थे। कभी-कभी वो उन लोगों को देखते थे जो पिंजरे में पक्षियों को कैद करके उन्हें बेचते थे। लियोनार्डो उन्हें खरीद करके पिंजरों का दरवाज़ा खोल करके उन पक्षियों को आज़ाद कर देते थे। वो बड़े प्यार और अचंभे से उन्हें नीले आसमान में खुलकर उड़ते हुए देखते रहते थे। पक्षियों को हल्की हवा में धूप की किरणों के बीच पंख फड़फड़ाते हुए देखना उन्हें बहुत ज़्यादा खुशी देता था। यह प्रिंसिपल हमें सिखाता है दोस्तों कि हमेशा हमें जानने की इच्छा को जगाए रखना चाहिए। जानने की इच्छा हमारे मन में सवाल पैदा करती है जिसका जवाब ढूंढने की हमें कोशिश करनी चाहिए। ये हमारे ब्रेन को तेज और शार्प बनाती है दोस्तों। हमें डिटेल्स को नोटिस करते रहना चाहिए। कहते हैं नेचर हमें जितना सिखा सकती है उतना कोई और नहीं सिखा सकता। इसलिए लियोनार्डो नेचर में मौजूद हर चीज़ को बड़े ध्यान से देखा करते थे। इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे सेकंड प्रिंसिपल के बारे में, जो है डिमॉन्स्ट्राजियोने। बचपन में लियोनार्डो को कभी भी ठीक से पढ़ने लिखने का मौका नहीं मिल पाया। जब वो थोड़े बड़े हुए तो मास्टर पेंटर और मूर्तिकार एंड्रा डेल विरोचियो के शिष्य बन गए। उनके स्टूडियो में लियोनार्डो ने रंगों को मिक्स करना और कैनवास तैयार करने का तरीका सीखा। वेरिचियो एक्सपीरियंस से सीखने में विश्वास करते थे। उन्होंने लियोनार्डो को ब्रॉन्ज कास्टिंग, मूर्ति बनाने की कला वगैरह का काम सिखाया। उन्होंने लियोनार्डो को पेड़ पौधे, इंसान और जानवरों की बॉडी के स्ट्रक्चर को स्टडी करना भी सिखाया दोस्तों।
इस एजुकेशन ने उनकी बहुत ज़्यादा मदद की। लियोनार्डो की पहली पेंटिंग वेरेचियो के बाप्टिज्म ऑफ क्रिस्ट के ऊपर थी। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने परी की तस्वीर को नीचे लेफ्ट कॉर्नर में बनाया था। आर्ट एक्सपर्ट्स ने एक बार एक्सरे के जरिए उसे गौर से देखने की कोशिश की। उन्होंने देखा कि एक्सरे में वेरेचियो के ब्रुश से बनने वाली स्ट्रोक साफ साफ दिखाई दे रही थी, लेकिन लियोनार्डो के ब्रश स्ट्रोक इतने महीन और मक्खन की तरह चमकने वाले थे कि एक्सरे उनके आर पार गुजर गई। उन्होंने बहुत बेहतरीन कारीगरी से उसमें रंग भरा था, इसीलिए एक्सरे उसके आर पार हो गई। ऐसा लग रहा था कि मानो उन्होंने तस्वीर नहीं बनाई थी, बल्कि सच में एक परी की रचना कर दी थी। ट्रेनिंग के बाद लियोनार्डो एक एक्सपर्ट बन गए थे और उन्होंने एक गिल्ड को ज्वाइन कर लिया था। दोस्तों, ये डॉक्टरों और कलाकारों का एक ग्रुप था जिसका नाम सेंट ल्यूक था। बॉडी के स्ट्रक्चर को समझने के लिए लियोनार्डो ने लगभग 30 इंसानों की लाश और अनगिनत जानवरों के शरीर को भी काटा था। उन्होंने उनके शरीर के हिस्सों की तस्वीरें अपनी नोटबुक में बनाई थी। यही वजह है कि उनकी पेंटिंग्स में फिजिकल बॉडी का स्केच इतना परफेक्ट होता था, जो कि उनकी नोटबुक्स में आज भी संभाल कर रखा हुआ है। दोस्तों, लियोनार्डो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस से चीज़ों को टेस्ट कर कर सीखने में विश्वास रखते थे। उनका मानना था कि कहीं सुनी बातों पर यकीन नहीं करना चाहिए, बल्कि उन्हें खुद टेस्ट करके अपने इंडिपेंडेंट थिंकिंग को बढ़ाना चाहिए। दोस्तों, उनका कहना था कि नेचर से बेहतर टीचर कोई और नहीं हो सकता, इसीलिए अपने आसपास की चीज़ों को गौर से देखें, वो आपको बहुत कुछ सिखाएंगे। लियोनार्डो के बारे में एक और दिलचस्प बात यह है कि उन्होंने 42 की उम्र में खुद लैटिन भाषा सीखी ताकि वो क्लासिक्स में लिखी गई बातों को बेहतर समझ सकें। उन्होंने मेडिसिन, मैथ और युद्ध कला की कई किताबें पढ़ी थी। एक जगह उन्होंने लिखा था, एक्सपीरियंसेस कभी गलत नहीं होते, आप फेल तभी होते हैं जब आप अपने एक्सपेरिमेंट से तुरंत रिजल्ट मिलने की उम्मीद करते हैं। इसके साथ ही उन्होंने ये भी लिखा था कि रुकावटें मुझे झुका नहीं सकती, हर बाधा पक्के इरादे और अटलता से चकनाचूर हो जाती हैं। लियोनार्डो को एक्सपेरिमेंट करना बहुत पसंद था। उनमें से कई बुरी तरह से फेल भी हुए थे, लेकिन फेलियर ने उन्हें कभी दोबारा कोशिश करने से नहीं रोका। इसी खासियत की वजह से वो अनगिनत इन्वेंशन करने में कामयाब रहे दोस्तों। और एक लाइन हमेशा से फेमस रही है दोस्तों, हमेशा फेलियर और स्ट्रगल से कभी डरना नहीं चाहिए, क्योंकि ये भी एक कहानी है दोस्तों जो कि सक्सेसफुल होने के बाद हमें सबको सुनानी है। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ वीडियो में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारे थर्ड प्रिंसिपल के बारे में, जो है सेंसाजियोने।
लियोनार्डो हमारे 5 सेंसेस ऑर्गन्स को बहुत ज़्यादा अहमियत देते थे। उनका मानना था कि हमें इसका ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करना चाहिए। इस प्रिंसिपल का मतलब है हर चीज़ को गौर से डिटेल में देखना। ये आपकी ब्रेन पावर और लर्निंग स्किल को बढ़ा देता है। ये हमारा फोकस बढ़ा करके हमें जीनियस बनाता है। सेंसेस का ज़्यादा इस्तेमाल करने का मतलब हर आवाज़ को गौर से सुनना, और अगर आप खाना खा रहे हैं तो उसका पूरा जायका लेना, आंखों के माध्यम से हर चीज़ की डिटेल को देखना है। दोस्तों, लियोनार्डो हमेशा अपने सेंसेस का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करते थे। वो बड़े गौर से अपने आसपास के परिवेश, पहाड़ों, झरनों और जानवरों और लोगों के हाव भाव को देखते थे और उनसे सीखते थे। जितना हो सकता था वो उतने अच्छे कपड़े पहनते थे। उन्होंने अपने स्टूडियो को फूलों और परफ्यूम की खुशबू से भर के रखा था। वो कम क्वांटिटी में हेल्दी खाना खाना, जिसे खूबसूरती से प्लेट में सजाया गया हो, बहुत पसंद करते थे। क्या आप जानते हैं कि लियोनार्डो के म्यूजिशियन भी थे दोस्तों? वो वीणा, बांसुरी के साथ साथ कई सारे इंस्ट्रूमेंट भी बजा सकते थे। कहते हैं कि उनकी आवाज़ भी बहुत ज़्यादा सुरीली थी। जब मिलान के लुडोविको सफोर्जा ने उन्हें काम पर रखा, तब लियोनार्डो ने घोड़े के सिर के आकार की एक चांदी की वीणा बनाई और उसे लुडोविको सफोर्जा को तोहफे में दे दिया। लियोनार्डो कहते थे कि बड़े दुख की बात है कि यहाँ ज़्यादातर लोग अपनी सेंसेस का सही इस्तेमाल नहीं करते। वो बस पेट भर खाने के लिए खाते हैं, लेकिन उनका स्वाद नहीं लेते। वो बोलते तो हैं लेकिन सोचे समझे बिना, सुनते तो थे लेकिन कुछ महसूस नहीं करते थे। चलिए आप ईमानदारी से बताइए, आखिरी बार आपने आसमान को देख करके चांद और तारों की सुंदरता की तारीफ कब की थी? आखिरी बार कब था जब आपने बिना जल्दबाजी के अपने खाने का जायका लेकर के उसे खाया? जब चीज़ें हमारे आसपास होती हैं हम उसकी कदर नहीं करते। नेचर ने आपको सेंस ऑर्गन्स दिए हैं, उनके प्रति ज़्यादा सेंसिटिव होने की कोशिश करें। आज हम इतने बिजी हो गए हैं कि बस मौजूद हैं, जी नहीं रहे। अगर आप भी जीने के सही मायने को महसूस करना चाहते हैं तो लियोनार्डो की तरह अपनी सेंसेस को ज़्यादा यूज करें और ज़िंदगी के हर पल का भरपूर आनंद लें। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं फोर्थ प्रिंसिपल के बारे में, जो है सफुमाटो। शब्द का मतलब है धुएं की तरह ऊपर जाना या फिर धुंधला हो जाना, जहां कुछ भी साफ साफ दिखाई नहीं देता। इसकी झलक हमें लियोनार्डो के यूनिक पेंटिंग स्टाइल्स में देखने को मिलती है। अगर आप मोनालिसा की पेंटिंग गूगल करेंगे तो आप देखेंगे कि वो पेंटिंग बड़ी ही मिस्टीरियस है। मोनालिसा की मुस्कान का राज आज तक कोई नहीं जान पाया। उसमें इतने इमोशंस छुपे हुए हैं कि आप चाह कर भी उन्हें जान नहीं पाएंगे कि उसकी मुस्कान के पीछे की असली भावना क्या है।
उसे इस तरह से बनाया गया था कि आप एक ही बार में उसमें छिपे हुए मैसेज को समझ नहीं पाएंगे। उस हल्की सी मुस्कान में अच्छाई और बुराई, सिडक्शन और मासूमियत, दया और क्रूरता सबकी झलक दिखाई देती है। आपको क्या लगता है कि लियोनार्डो इससे क्या मैसेज देना चाहते थे? इस पेंटिंग की सबसे बड़ी दिलचस्प बात यह है कि अगर आप करीब से देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि मोनालिसा के मुंह और आंखों का कोना हल्की सी परछाई से ढका हुआ था। यही बात उस मुस्कान को रहस्यमयी बनाती है। उसकी आंखों की सिकन और होठों के किनारे हमें बता सकते हैं कि वो उस पेंटिंग में असल में क्या महसूस कर रही थी। लेकिन लियोनार्डो का यही तो इरादा था कि उन्होंने इसे एक पहेली की तरह पेंटिंग देखने वालों पर छोड़ दिया। यही फोर्थ प्रिंसिपल है दोस्तों कि हमें तुरंत किसी चीज़ को जज नहीं करना चाहिए या किसी नतीजे पर नहीं पहुंचना चाहिए। एक ही चीज़ को कई अलग अलग पहलुओं से समझने की कोशिश करनी चाहिए, इसलिए उसके पीछे के कारण को समझने की सोच अपनानी चाहिए, तब जा करके आप उसे सही तरीके से जज कर पाएंगे। थोड़ा अलग एंगल से सिचुएशन को देखने की कोशिश कीजिए। किसी नई चीज़ को देख करके उसके बारे में सवाल करना और उसका जवाब ढूंढने की इच्छा बनाए रखनी चाहिए दोस्तों। ये आपको सच और झूठ के बीच फ़र्क को समझाने में मदद करती है। ये आपके सोचने की पावर और इंटेलिजेंस को बढ़ाती है दोस्तों। शायद यही वो खासियत है जिसने लियोनार्डो को इतने सारे इन्वेंशन करने में मदद की थी। इस बात को याद रखें कि जीनियस कभी तुरंत किसी नतीजे पर नहीं पहुंचते, वो उसे अलग-अलग एंगल से समझने की कोशिश करते हैं, उसके बाद नतीजों पर पहुंचते हैं। सालों से आर्ट एक्सपर्ट और साइकोलॉजिस्ट ने ये सवाल किया है कि आखिर इस पेंटिंग की मॉडल कौन थी? क्या वो सच में कोई लड़की थी या सिर्फ एक इमेजिनेशन? लेकिन आज तक इसका कोई सटीक जवाब नहीं दे पाया। किसी ने कहा कि वो मोनालिसा में उन सभी औरतों की झलक थी जिन्हें लियोनार्डो ने अपनी लाइफ में देखा था, जैसे उसकी माँ, रईसों की प्रेमिका और राह चलती आम औरतें। लेकिन बेल लैब्स के डॉक्टर लेलिन का एक अलग और बड़ा ही दिलचस्प नजरिया था। उनका मानना था कि मोनालिसा लियोनार्डो की खुद की तस्वीर हो सकती है। इसे सेल्फ पोर्ट्रेट भी कहते हैं। लेकिन कुछ लोग कहते हैं कि लियोनार्डो के पास सिर्फ एक सेल्फ पोर्ट्रेट थी जिसे उन्होंने लाल रंग के चौक से बनाया था। उस पेंटिंग में उसके लंबे लहराते हुए बाल, घनी भौहें और उम्र के साथ आने वाली आंखों के आसपास की झुर्रियां साफ दिखाई दे रही थी। डॉक्टर लिली ने मोनालिसा की पेंटिंग और उस सेल्फ पोर्ट्रेट को साथ साथ देखने के लिए सटीक माप के साथ कंप्यूटर मॉडलिंग का इस्तेमाल किया था और गौर से देखने पर आप देख पाएंगे कि मोनालिसा और लियोनार्डो का माथा, आंख, नाक, होठ बिल्कुल समान रूप से एक लाइन में थे। ऐसा लग रहा था कि मानो वो एक ही तस्वीर के दो साइड हो रहे। कैथोलिक चर्च और बर्नी लियोनार्डो को ज़्यादा पसंद नहीं करते थे क्योंकि लियोनार्डो बाइबल में दिखाए गए सीन्स का मीनिंग अपने नज़रिए से निकालते थे और वो कहते थे मैडोना ऑफ the rocks और Virgin and Child with Saint Anne painting के दो अलग अलग वर्जन हैं, एक बहुत चौंकाने वाला और दूसरा बहुत ही कोमल। लियोनार्डो जैसे मास्टर पेंटर कोई भी चीज़ अनजाने में या फिर इत्तेफाक से नहीं कहते थे। हर चीज़ के पीछे एक ठोस कारण होता था जो अक्सर आम लोगों की नज़र नहीं आता था। उनकी पेंटिंग्स में लोगों के चेहरों के हाव भाव, बॉडी की पोजीशन, हाथ का इशारा सब बिल्कुल वैसा ही होता था जैसा वो उन्हें दिखाना चाहते थे। और आप मानो या फिर ना मानो, उनकी छोटी सी छोटी बात में भी कोई ना कोई मैसेज जरूर छिपा होता था। शायद हम कभी नहीं जान पाएंगे कि लियोनार्डो लास्ट सपर या फिर सेंट जॉन the Baptist में असल में क्या बताना चाहते थे। ये हमारे ऊपर है कि हम उनकी कला की सुंदरता और रहस्य को किस तरह से तो चलिए दोस्तों, आगे हम बात करते हैं हमारे फिफ्थ प्रिंसिपल के बारे में, जो है art and science. Leonardo left handed थे दोस्तों, तो ये कहा जा सकता है कि उनका राइट ब्रेन ज़्यादा एक्टिव था। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, वो सिर्फ एक आर्टिस्ट नहीं थे बल्कि एक साइंटिस्ट भी थे। उनकी एक बड़ी ही अनोखी आदत भी थी, वो मिरर राइटिंग की प्रैक्टिस करते थे। उनकी सारी नोटबुक उसी तरह से लिखी गई हैं। कुछ साइकोलॉजिस्ट ने इसके पीछे के गहरे मीनिंग को समझने की कोशिश की है कि लियोनार्डो रिवर्स में क्यों लिखते थे, लेकिन फिर उन्होंने सोचा कि ये उनके लिए ज़्यादा कंफर्टेबल होता होगा क्योंकि वो लेफ्ट हैंड से लिखते थे। 1914 यानी कि 1944 में बिल गेट्स ने लियोनार्डो की नोटबुक के 18 पेज 30 मिलियन डॉलर में खरीदे थे। साइंस ने इस बात को प्रूव किया है कि ब्रेन का लेफ्ट हिस्सा लॉजिक और रीजनिंग के साथ काम करता है और राइट हिस्सा इमेजिनेशन और क्रिएटिविटी के साथ। लेकिन लियोनार्डो का मानना था कि आर्ट और साइंस दोनों साथ साथ चलते हैं, इन दोनों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता। उन्होंने ह्यूमन बॉडी, बहते हुए पानी, फूल पौधों को बड़े गौर से देखा और उनका इस्तेमाल अपनी कला को एक्सप्रेस करने के लिए किया था। वो अपनी पेंटिंग्स और मूर्तियों का आउटलाइन बनाने के लिए मैथ की सटीक मेजरमेंट का यूज करते थे।
इस तरह लियोनार्डो पूरे ब्रेन को थिंकिंग के लिए इस्तेमाल करते थे। उनका कहना था कि जो लोग बिना साइंस को अप्लाई किए अपनी कला को आकार देते हैं वो उन सेलर्स की तरह होते हैं दोस्तों जो बिना कंपास लिए समुद्र की यात्रा के लिए निकल जाते हैं। ऐसे लोग कभी भी अपनी मंजिल पर नहीं पहुंच सकते। वो इस बात में विश्वास रखते थे कि एक आर्टिस्ट को इंसान की खूबसूरती को कैनवास पर उतारने के लिए उसकी ह्यूमन स्ट्रक्चर को स्टडी करना ज़रूरी है। बिना इस नॉलेज के पेंटर सिर्फ निर्जीव लोगों की तस्वीर बना पाएगा जिसमें कोई सुंदरता और कला नहीं होगी। लियोनार्डो ने अपने स्टूडेंट्स को डिटेल, लॉजिक और मैथ पर ध्यान देने के लिए इंकरेज किया और कहा कि इसके साथ वो खुल करके अपनी इमेजिनेशन पावर का भी इस्तेमाल करें। छोटी छोटी चीज़ों को देखने की बजाय पूरी पिक्चर देखने में कि उनकी एबिलिटी ने उन्हें बिना किसी मॉडर्न टेक्नोलॉजी की मदद से बिल्कुल सटीक मैप तैयार करने की मदद दी। वो कहते थे, study the science of art and study the art of science, यानी कि आर्ट के पीछे की साइंस को समझो और साइंस के पीछे की आर्ट को देखो। लियोनार्डो शायद इकलौते ऐसे महान कलाकार हैं जिन्होंने हमें कई यूनिक इन्वेंशन, स्केच और नोट्स दिए हैं जिन्हें आज भी उतना ही कीमती माना जाता है जितना उनके समय में माना जाता था। तो चलिए दोस्तों, आगे हम बात करते हैं हमारे 6th principal के बारे में, जो है कॉर्पोलिता। लियोनार्डो ने नोटबुक में पजल और जोक्स के अलावा आपको अच्छी हेल्थ और फिजिकल फिटनेस के बारे में कई दिलचस्प टिप्स भी दिए। उनका मानना था कि अच्छी हेल्थ आपको एक फिट दिमाग देती है। एक्सरसाइज के तौर पर आप स्विमिंग और तलवारबाजी भी कर सकते हैं दोस्तों। इन चीज़ों ने लियोनार्डो की बॉडी को बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग, अट्रैक्टिव और फिट बनाया था। लियोनार्डो ने अपनी नोटबुक में कुछ हेल्थ टिप्स भी दिए हैं। वो कहते हैं कि गुस्से और उदासी से दूर रहो, अपने मन को खुश रखो, हर रोज़ एक्सरसाइज करो, आप क्या खा रहे हैं उस पर ध्यान दीजिए, खाने को धीरे धीरे चबा करके खाएं, भूख लगने पर ही खाना खाएं और हल्का खाना खाएं, रात को अच्छी नींद लें और अपना डाइजेस्टिव सिस्टम ठीक रखें। लियोनार्डो दा विंची वेजिटेरियन थे और तो और वो खाना बनाने में भी माहिर थे। उनके हिसाब से हेल्दी खाना और एक्सरसाइज के बीच एक बैलेंस आपको अच्छी हेल्थ दिला सकता है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ आगे हम बात करते हैं इस बुक के कंक्लूजन के बारे में। फ्रांस के राजा फ्रांसिको ने लियोनार्डो को पेंटर, एक आर्किटेक्ट और एक इंजीनियर के रूप में काम पर रखा था, लेकिन असल में वो राजा के साथ ज्ञान और फिलोसफी की बातों पर गहराई से चर्चा किया करते थे।
राजा ने उन्हें रहने के लिए एक शानदार बंगला दिया था और उन्हें हर महीने सैलरी भी दी जाती थी। वहां रहते हुए 67 वर्ष की उम्र में लियोनार्डो ने दुनिया को अलविदा कह दिया। अपने अंतिम दिनों में लियोनार्डो ने अपनी बीमारी के सिम्टम्स के बारे में भी लिखा। उन्होंने अपना सारा सामान अपने वफादार स्टूडेंट्स के लिए छोड़ दिया था। वो कहते थे कि राजा के साथ उनकी गहरी दोस्ती हो गई थी और उन्होंने अपनी आखिरी सांस राजा की बाहों में ही ली थी। कुछ लोगों का कहना है कि लियोनार्डो होमोसेक्सुअल थे, तो कई लोग कहते हैं कि वो फ्री थिंकर थे जिनकी सोच धर्म से कुछ अलग थी और किसी बात का तो पता नहीं, लेकिन एक सच है जिसे कोई बदल नहीं सकता दोस्तों कि वो एक जीनियस थे, वो एक महान कलाकार थे जिन्होंने अपना पूरा जीवन कला, साइंस, नेचर और उनकी सुंदरता के लिए समर्पित कर दिया था। तो इस बुक में आपने 6 प्रिंसिपल्स के बारे में सीखा जो आपको लियोनार्डो की तरह अपनी बॉडी और माइंड को फुल पोटेंशियल को हासिल करने में मदद करेंगे दोस्तों। क्यूरोसिटी यानी कि हमेशा जानने की इच्छा और सीखने की इच्छा को बनाए रखना। जितना ज़्यादा आप सवाल पूछेंगे उतना ही ज़्यादा आप उस फील्ड के बारे में जानेंगे जो आपको मास्टर बना देगी। एक जर्नल या नोटबुक मेंटेन कीजिए जिसमें आप अपने आइडिया, थॉट और सीखी हुई चीज़ें लिख सकें। ये आपको अपने गोल्स अचीव करने में मदद करेगी दोस्तों। डिमोस्ट्राजियोने यानी कि किसी बात और थ्योरी को यूं ही नहीं मानना चाहिए, बल्कि उसे टेस्ट करना चाहिए, उसे एक्शन ले करके खुद एक्सपीरियंस करना चाहिए। एक्सपीरियंस से ज़्यादा आपको कुछ नहीं सिखा सकता दोस्तों, इसलिए गलती करने से डरो मत और हर फेलियर को सीखने की अपॉर्चुनिटी के रूप में देखो। प्रैक्टिकल एक्सपीरियंसेस हमें ज़्यादा इफेक्टिव तरीके से सिखाते हैं। और इसी के साथ आपने सेंसाजियोने यानी कि हमारे 5 सेंस ऑर्गन्स को ज़्यादा से ज़्यादा यूज करने के बारे में सीखा। चीज़ों को गौर से देखना, उनकी डिटेल को समझना, आप जो चीज़ देख रहे हैं, उन्हें सुन रहे हैं, टच कर रहे हैं, उन्हें फील करना, उस पल में पूरी तरह से मौजूद रहना, कुछ खा रहे हैं उसके हर एक इंग्रेडिएंट को टेस्ट करना, अगर कुछ छू रहे हैं तो उसे महसूस करना, ये आपके फोकस को बढ़ा सकता है दोस्तों। इसी के साथ आपने सफुमाटो यानी कि तुरंत किसी बात को जज ना करना और ना ही किसी नतीजे पर पहुंचना। एक ही चीज़ के कई अलग अलग पहलू हो सकते हैं और उसके पीछे के कारण को समझने की सोच को अपनाने के बारे में भी सीखा दोस्तों। इसी के साथ आपने आर्ट एंड सिंजा यानी कि साइंस के बीच बैलेंस डेवलप करने के बारे में सीखा, लॉजिक और इमेजिनेशन के बीच बैलेंस बनाना, अपने माइंड की कैपेसिटी को सीमित ना रखना, लॉजिक और क्रिएटिविटी के बीच बैलेंस बनाने की कोशिश करना, दोनों की इम्पोर्टेंस देना। हम में से ज़्यादातर लोग या तो लेफ्ट ब्रेन या फिर राइट ब्रेन सच पूछें तो हम अपने ब्रेन का बहुत कम हिस्सा ही यूज करते हैं, लेकिन अगर आप एक जीनियस बनना चाहते हैं तो आपको अपने ब्रेन के दोनों हिस्सों का यूज करना सीखना होगा। और इसी के साथ आपने कॉर्पोलिता यानी कि बॉडी और माइंड की देखभाल करना। बॉडी और माइंड एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, इसलिए हेल्दी खाना खाएं, पूरी नींद लें और एक्सरसाइज करें, क्योंकि हम जितना ज़्यादा फिजिकल फिट और स्ट्रॉन्ग होंगे उतना ही ज़्यादा हम मेंटली स्ट्रॉन्ग बन पाएंगे, जो हमारे फोकस और क्रिएटिविटी को बढ़ाने में मदद करेगा। दोस्तों, किसी एक इंसान के लिए आर्ट, इंजीनियरिंग, बोटनी, मैथमेटिक्स, यहाँ तक कि हर फील्ड की इतनी नॉलेज होना कैसे पॉसिबल हो सकता है अगर आप अपने टाइम को प्रोडक्टिव तरीके से उपयोग करें दोस्तों और एक्सीलेंस का एम रखें तो आप भी एक जीनियस बन सकते हैं। अगर आपने अपनी लाइफ के अंदर इन 6 प्रिंसिपल्स को बखूबी समझ करके अप्लाई किया तो आप अपनी प्रोडक्टिविटी और फोकस को ज़रूर बढ़ा पाएंगे। और कौन जानता है कि आने वाले टाइम में आप कोई ऐसी चीज़ इन्वेंट कर दें या फिर कोई ऐसा सोल्यूशन ले करके आए जिसके लिए आपको जीनियस कहा जाए और आपके बारे में किताबें लिखी जाए। दोस्तों, इसी के साथ आज की हमारी ये वीडियो समरी यहीं पर समाप्त होती है। उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आपको इस वीडियो समरी से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा और आपको लियोनार्डो दा विंची के माइंडसेट को समझने में भी मदद मिली होगी और आप इन सभी प्रिंसिपल्स को अपनी लाइफ में अपना करके खुद एक जीनियस बनने की राह में आगे बढ़ जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो समरी पसंद आई तो आप इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। एंड अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो जल्दी से जल्दी कर लें ताकि आपको आने वाली न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट किसी नई मज़ेदार वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। We love you all दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, जय हिंद।